तो ये तो आप जानते ही हूंगे कि कल के दिन CSK और हैदरावाद के बीच जो मैच खेला गया उस मैच को CSK ने बहुत ही असानी से अपने नाम कर लिया और हो सकता है कि आप में से बहुत लोगों ने कल का मैच देखा होगा और कुछ लोगों ने नहीं भी देखा होगा लेकिन आज इस वीडियो को end तक देखिएगा क्योंकि कल के match में match खत्म होने के बाद कुछ ऐसे incident घटे जो आपको देख नहीं देखने चाहिए क्योंकि उन incident के बारे मैं यही कहूंगा कि कुछ incident ऐसे थे जो आपको एकदम proud feel करा देंगे तो same time पे कुछ घटना ऐसी थी जो आपका दिल पूरे तरीके से तोड़ देंगी तो देखिए अगर आप मेरी वीडियो को थोड़ा सा भी regularly follow करते हैं तो आपको शायद पता होगा कि कुछी दिन पहले मैंने अपनी एक वीडियो में आपके साथ एक incident शेयर किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि MS धोनी कुछी दिन पहले एक event में गए हुए थे जहां उनसे ये सवाल करा गया था क्या IPL 2023 आपका आकरी सीजन होने वाला है जिसमें धोनी ने कहा था कि अभी तो IPL 2023 खत्म होने में एक लंबा समय बाकी है अभी तो 40 से भी ज्यारा दिन बाकी हैं तो मैं बिल्कुल भी किसी चीज में जल्दी नहीं कर रहा हूँ मैं अभी बहुती अराम से ये निड़ने लेना चाहता हूँ कि ये सीजन मेरा आकरी सीजन होगा या फिर नहीं होगा इसके बाद से लोग सच में ये मानने लगे थे कि हो सकता है कि MS थोनी का ये सीजन आकरी सीजन ना हो लेकिन जैसी कल का मैच खत्म होता है तो MS थोनी खुदी अपने मुझ से ये कह देते हैं कि ये सीजन उनका आकरी सीजन होगा अब मैं यहाँ पे clear कर देना चाहता हूँ कि धोनी ने exactly यह तो नहीं कहा कि यह season उनका आखरी season है लेकिन कहीं ना कहीं यह भी सच है कि उन्होंने लगबग यही same चीज कह दी क्योंकि कल का match खत्म होने के बाद जब धोनी post match presentation में आते हैं तो वहाँ पे वो एक line कहते हैं कि it's the final phase of my career so I am enjoying it यानि कि यह जो phase चल रहा है मेरी जिंदगी का या फिर मेरे career का यह मेरा आखरी phase है जिसके चलते मैं इसे बहुत ज्यादा enjoy कर रहा हूँ तो लोगों का यहाँ पे बस यही कहना है कि अगर यह season धोनी का आखरी season नहीं होता तो धोनी ऐसा क्यों कहेंगे कि यह उनका final phase है और अगर धोनी ऐसा कह रहे हैं कि यह जो phase है वो उनके career का आखरी phase है जिसका मतलब यह साफ है कि यह season भी उनका आखरी season होगा अब फिलहाल के लिए कहानी ये है कि जब से धोनी ने ये बात कही है तो सारे ही देश का दिल तूट चुका है सभी लोग कही न कहीं ये मानने लगे हैं कि हाँ सच में ये सीजन धोनी का आखरी सीजन है क्योंकि IPL से पहले जब कोई भी ऑफिशल अनौसमेंट नहीं आई थी कि ये धोनी का आखरी सीजन होगा या फिर नहीं होगा तो लोग कहीं न कहीं तसली में जी रहे थे कि ऐसा भी हो सकता है ये सीजन धोनी का आखरी सीजन ना हो अब अगर आपने कल का मैच लाइब देखा होगा तो आपको पता होगा कि कल के ही मैच में हैमेस धोनी ने एक बहुत ही शानदार कैच पकड़ा था जो की कैच वन आफ दा मोस्ट डिफिकल्ड कैचिस में से एक था खास कर जब स्पिनर बॉलिंग करा रहा हो और विकेट कीपर स्टम्स के बहुत करीब लगा हो ये कैच असल में धोनी ने हैदराबाद के ही कप्तान मरकरम का पकड़ा था पर यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जैसा आपको पताई होगा कि IPL के हर मैच में बहुत सारे अवार्ड दिये जाते हैं और इनी अवार्ड में से एक अवार्ड ये भी होता है कि किस प्लेयर ने उस मैच का सबसे भैदरीन कैच पकड़ा था लेकिन असल में वो अवार्ड धोनी की जगाओ किसी और को दे दिया जाता है तो जब धोनी पोस मैच प्रिजेंटेशन में आते हैं तो वहाँ पे वो ये कहने से नहीं चूकते हैं कि मैं तो ये एक्सपेट कर रहा था कि मेरे को आज बेस्ट कैच का अवार्ड मिलेगा अब यहाँ पे धोनी जो ये बात कहरे होते हैं वो थोड़ा सा मजाक में कहरे होते हैं लेकिन ऐसा प्रतीत हो रहा होता है कि धोनी ने भी सच में एक्सपेट करा था कि उनको ये अवार्ट आज मिलने वाला है धूनी इसी के साथ ये भी कहते हैं कि वो जो catch मैंने पकड़ा था ऐसे catches को पकड़ने के लिए सही time पे या फिर सही मौके पे मौझूद होना ज़रूरी नहीं होता है बलकि अगर आपको ऐसे catches को पकड़ना है तो आपको गलत मौके पे गलत टाइम पे मौझूद होना होता है और उस वक्त पे जो मेरा हाथ था वो एक गलत टाइम में गलत मौके पे अविलेबिल था और यही रीजन है कि गलत समय पे गलत जगव पे हाथ होने की वज़े से मुझ को एक सही catch मिल गया लेकिन अभी अभी जो मैंने आपको incident बताए वो तो असल में कुछ भी नहीं थे असल मजा तो लोगों को तब मिला जब उन्होंने मैच के खत्म होने के बाद कुछ ऐसा देखा जिसे देखके सच में लोग ये कहने पे मजबूर हो गए कि धोनी जैसा कोई और हो ही नहीं सकता मैं जानता हूँ कि आप मेंसे बहुत लोगों ने वो moment मिस कर दिया होगा तो चिंता मत करिये मैं आपको वो दिखाता भी हूँ और सेम टाइम पे वहाँ पे जो भी हो रहा था वो मैं आपको सुनाता भी हूँ पर वो देखने से पहले जैसा कि आप जानते कि आज की दिन होने दो बहुत ही बड़े महा मुकाबले पहला मैच होना है गुजरात लखनों का और दूसरा होना है मुंबई पंजाब का लेकिन अपने को क्या भी अपना तो फाइदा ही है ना दो दो बार मौका मिलने वाला है पैसा कमाने का क्यूकि अपने को तो ट्रेगो पे जाके बस यस या नो करना है और अंधा पैसा छापना है क्यूकि कोश्चन ही इतने इज़ी है अब पहले मैच का क्या है क्या जो गुजरात है वो लखनों से जीतेगी बस यस या नो करना है दूसरा क्या है इसी मैच का क्या जो केल राहूल है वो 30 प्लस का स्कोर करेंगे और वहीं बात आती है जब दूसरे मैच की तो पहला क्या ह है जो मुंबई है वो पंजाब जीतेगी ? दूसरा कॉष्टिन क्या है ? क्या जो रोहिष शर्मा है włoh 30 strategy की स्कोर करेंगे तो देखो इन 4 ही चारही कॉष्टिन में से मैं जिसे एक कॉष्टिन में पूरे तरीके से sure हूँ वह यह है कि KL राहुल 30 plus K स्कोर करेंगे भली धी में करें लेकिन जितना वो सेफ खेलते हैं अपना तो फाइदा ही है ना जैसी 30 प्लस का स्कोर करेंगे हमने तो यस कर रखा है तो पैसा ही पैसा होगा ना तो भाई तुम किस चीज का वेट कर रहे हो कुछ भी नहीं करना है रेट और पॉनिटी सेलेट यूज करते हो जोटी 25 जे ओएश चाई 25 तो तुमको 25 रुबे का बोनस मिल जाएगा जिससे तुम खेलना स्टार्ट भी कर सकते हो बाकी चिंता की कोई बात नहीं क्योंकि ट्रेगो सिक्योर भी है लीगल भी है और चुट्कियों में यूपी आई कि थू यहां विड्रॉल भी हो जाता है उसके लाबा ट्रेगों पे लीडर वोर्ट भी चलता है टॉप तीन लोगों को भाई या थाइलेंड जाने का मौका मिल रहा है उसके नीचे की रैंक वालों को बड़े बड़े कैश प्रेसिस मिलते हैं चाहे तो टॉप टेन लिस्त तुम देख सकते हो तुम अगर हम पैसा बना रहे हैं तो तुमको बना के देना भाईया हमारा ही तो फर्ज है ना तो अभी जाओ डिस्क्रिप्शन प्रिंट करण में दिये हुए लिंक से ट्रेगों आपको डाउनलोड करो टेलीग्राम चनल को जॉइन करो और खूब सारा पैसा कमाओ तो वापस चलें अपनी स्टोरी पे जैसा मैं कहरा था कि कल का मैच खत्म होने के बाद कुछ ऐसा होता है कि वापस से पूरा ही देश ये कहने पे मजबूर हो जाता है कि भले कितने बड़े-बड़े क्रिकेटरें इस दुनिया में लेकिन धोनी जैसा दूजा कोई हो ही नह होते हैं तो जितने भी SRH के यंग्स्टर्स होते हैं या फिर जितने भी SRH के प्लेयर्स होते हैं वो चारो तरफ से धोनी को घेर लेते हैं ऐसा लग रहा होता है मानो धोनी उन लोगों को कोई ट्यूशन दे रहे हो और ऐसा नहीं था कि वहाँ पे सिर्व 19-20 साल के लड़क और इसमें कोई चौकने वाली बात नहीं है क्योंकि खुच जब MS धोनी बोल रहे हो तो कौन ही इन बातों को मिस्स करना चाहेगा लेकिन इनी तस्वीरों में सबसे कमाल की चीज ये देखने को मिलती है कि जहां सारे ही प्लेयर्स धोनी को सुन रहे होते हैं तो इस सभी प् लहुं उनकी बातों पर गवर कर रहे होते हैं मानो अमरान मलिक को कोई होश और खबर ही नहीं है कि उनके आफस पास क्या हो रहा है ओर बस यह चाहरे हैं कि धोनी बस बोलते जाए और बस सुनते जाएं है इवन धोनी की एक क्लास खत्म होने के बाद जब recur Laura Malik से ये पूच पूछा जाता है कि आप इतना ज्यादा फोकस होके धोनी को क्यों सुन रहे थे और क्या आप धोनी को सुन भी रहे थे या बस उनको देख ही रहे थे तो उम्रान मलिक बताते हैं कि ये कोई जानता ही नहीं है कि धोनी और मेरा नाता असल में है क्या उम्रान मलिक यहाँ पे एक बहुती बड़ी बात को रिवील करते हैं कि जब बच्पन में लोगों से पूछा जाता था कि तुम क्या बनना चाते हो तो मेरे जितने भी दोस्त थे वो ये कहते थे मैं क्रिकेटर बनना चाता हूँ मैं इंडिया के लिए खेनना चाता हूँ लेकिन जब भी कोई मुझसे सवाल करता था कि बड़े होके तुम क्या करना चाते हो तो मैं बस यही कहता था कि बस एक बार मुझको MS धोनी के साथ खेनना है अब वो सपना तो मेरा पूरा नहीं हुआ क्योंकि MS धोनी मेरे इंडियन टीम में आने से पहले रिटायर हो गए लेकिन उसके बावजूद भी जब IPL में मुझको ये एक दो मौके हाथ लगते हैं कि मैं धोनी बाई के साथ खड़ा हो सकूँ उनको थोड़ा सा सुन सकूँ तो ऐसा लगता है कि मानो मेरा सपना पूरा हो गया अब सुनने में हो सकत है कि आप मेंसे कई लोगों को उमरान मलिक की ये जो बाते हैं वो थोड़ी सी बचकानी लगें लेकिन अगर आप एक धोनी फैन हैं या फिर कहूं कि अगर आप एक सचे इंडिन क्रिकेट फैन हैं तो आप समझ पा रहे होंगे कि उमरान मलिक के दिल में जो भावना है वो कहना क्या चाहरी हैं और देखो यहां पर मैं एक बात बिल्कुल क्लियर कहना चाहूंगा कि चाहे आज से पांस साल बीच जाएं दस साल बीच जाएं पचास साल बीच जाएं या फिर हजारों साल बीच जाएं लेकिन ये जो दिरिश्य है ना कि विपक्षी टीम के विश्च में भी आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगा आप लोग इस बात से कितना एगरी या डिसेगरी करते हैं जो भी वीडियो देख रहा है एक बार कमेंट में जरूर बताईएगा बाकि डिस्क्रिप्शन और पिंड करेंट में दियो इनिसे ट्रेगो आपको चेकाउट करना विल्कुल ही मत भूलना क्योंकि सिर्फ यस या नो करके पैसा कमाने का इस से अच्छा मौका और कहीं मिल ही नहीं सकता और सेम टाइम पे डिस्क्रिप्शन में लिंक मौचूद है मेरे टेलीगराम चैनल का उसको जॉइन करने ना वहाँ पे सब कुछ आता रहता है जो भी कुश्चन लाइब हो रहे हैं इजी-जी कुश्चन सारी पेडिक्शन के साथ मैं वहाँ डालता रहता हूँ ताकि भले तुम मैच ना भी देख रहे हो तुमको पूरे तरीके से अपडेट मिलते रहें कि भाईया कौन सा कुश्चन है जहां पैसा बन सकता है और तुम्हें क्या करना है सिर्फ यस या नो करना है बाकि साइन अप करते ही जोड़ी 25 यूस करते ही तुमको 25 रुपे का ने नेक्स वीडियो में तब तक कि लिए जय हैं धन्यवाद